पत्नी को जीन्स पहनने से रोका तो पती को उतार दिया मौत के घार छोटी सी बात को लेकर घर हुआ बरबाद नमस्कार अदाब मैं हुआ रुश्कार आए और आप देख रहे हैं मेवादाज तक पर पत्नी की एक खौफनाक अजीब और गरीब कहानी आप इस वीडियो को पुरा अज़े तक जरूर देखिएगा दरसल दोस्तों यह घटना है जारखन के ग्रामन अलाके की जहां एक गाओं में सूरज नाम का लड़का अपने माता-पिता के साथ रहा करता था और इस सूरज की शादी उनके माता-पिता एक शहर की लड़की से करा देते हैं जब दुलहन घर में आती है तब सूरज उन्हें बेहत प्यार से रखता है कुछ दिन बाद सिलसला यूँ ही चलता रहता है जब एक दिन सूरज अपने खेतों पर काम करने चला जाता है और गाओं के पास में ही मेला लगता था सूरज की पत्नी उनकी बेहन के साथ मेला देखने चली जाती है और सूरज घर आता है तो पत्नी घर पर नहीं मिती सूरज अपनी मा से पूछता है अपनी पत्नी के बारे में मा कहती है आज आएगी बेटा तेरी बहन के साथ मों मिला देखने गई है यह सुनकर सूरज घर में रखा खाना खाने लगता है और मनही मन सोचता है कि मेरी वीवी मुझे कोई गिफ्ट लेकर आएगी लेकिन कुछी दिर बाद पत्नी घर में आती है और सूरज की नज़र जैसे ही पत्नी की उपर जाती है तो बहुत दंग रह जाता है क्योंकि उस पत्नी ने जीन्स और डीशिट पहनी हुई थी यह देखकर सूरज को बड़ा अटपटासा लगा और गुस्से से लाल हो गया सूरज बोला तुम यह क्या पहन कर आई हो यह सब गाओं में नहीं चलता पत्नी बोली यह मेरे शहर का पहनावा है और जो मेरा दिल कहे का उसी तरीकी की पौशाट पहनूगी इसे की नहीं मानूगी पती बोला में जीन्स नहीं पहनने दूगा इसे लेकर दोनों में कहा सुनी हो जाती है पत्नी अंजली कहती है ठीक है मैं अभी इन कपड़ों को उतार देती हूँ यह कहते हुए कमरे के अंदर जाती है वहाँ पे कपड़ों को तो उतारती नहीं मगर कमरे में रखा एक पती को मारना तो नहीं चाहती थी सर्फ डराना चाहती थी लेकिन वो खंजर गर्दन में लग जाता है। पती को उतार दिया मौत के खात छोटी सी बात को लेकर घर हुआ बरबाग। नमस्कार अदाब मैं हुआ रुषकार राय और आप देख रहे हैं मेवादास तक पर पती पतनी की एक खौफनाक अजीब और गरीब कहानी। यचिए टहे हैं में उतार देख गजाए वा छिए धानें अवानी बाता है।